इस अध्याय को पढ़ने के पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना आवश्यक है या कुछ चीजें आपको पता होनी चाहिए। सरल रेखा का समीकरण क्या होता है, एक्स अक्ष के समांतर रेखा का समीकरण, वाई अक्ष के समांतर रेखा का समीकरण, दो बिंदुओं से होकर के जाने वाली रेखा का समीकरण और रेखा के अलग-अलग रूप जैसे कि अंतःखंड स्वरूप, अभिलंब स्वरूप और विभिन्न प्रकार के हम लोगों ने सरल रेखा के अलग-अलग रूप या अलग-अलग समीकरण हम लोगों ने देखे, ये आपको पता होना चाहिए। साथ ही जब हम दो वक्रों के बीच का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं तो यदि वृत्त के बारे में कोई प्रश्न पूछा जाता है तो वृत्त से संबंधित अवधारणाएं आपको पता होनी चाहिए। इसी प्रकार पैराबोला, हाइपरबोला, इलिप्स, इसी प्रकार परवलय, अतिपरवलय, इस प्रकार के सभी अवधारणाओं के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। फिर इसका उपयोग करके हम समाकलन करेंगे। तो इस पूरे अध्याय में हम यह देखने वाले हैं कि दो वक्रों के बीच का क्षेत्रफल समाकलन का उपयोग करके किस प्रकार ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि integration from a to b f of x d x, यह फलन y equal to f of x, x अक्ष और x इक्वल टू ए और x इक्वल टू बी, इन दो कोटियों के बीच के क्षेत्रफल को प्रदर्शित करता है। इसके बाद इस स्टैंडर्ड फार्मूले का उपयोग करके हम देखेंगे कि दो वक्रों के बीच का क्षेत्रफल किस प्रकार ज्ञात करते हैं। तो उसके लिए हमें सबसे पहले दोनों वक्रों के बीच जो इंटरसेक्शन या कॉमन पॉइंट होता है वो हमें निकालना होता है, और यह निर्भर करता है कि फलन y का फलन है या फिर x का फलन है। अगर वो x का फलन है तो x के फलन में x जो है वो किस मान से किस मान तक वेरी कर रहा है, वही उसके लिमिट के फॉर्म पर आता है अगर हम x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर रहे हैं। इसी प्रकार यदि फलन का समाकलन हम y के सापेक्ष करते हैं तो y का मान उन दोनों वक्रों के बीच किस मान से किस मान तक वेरी कर रहा है या किस मान से किस मान तक परिवर्तित हो रहा है, उसके सापेक्ष ये हमारा लिमिट होता है और हम उसको इंटीग्रेट करते हैं। आगे हम ये देखेंगे कि उदाहरण के तौर पर यदि x square plus y square equal to a square, आप ये जानते हैं कि ऐसे वृत्त का समीकरण है जिसका कि केंद्र मूल बिंदु अर्थात जीरो जीरो होता है और यह ए इकाई का एक वृत्त होता है। तो यदि किसी वृत्त की त्रिज्या ए हो तो उसका क्षेत्रफल होगा पाई ए स्क्वायर। जैसे कि जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, यहाँ पर वृत्त की त्रिज्या है ए, तो पाई ए स्क्वायर इस वृत्त का क्षेत्रफल होगा। ये तो सामान्य सूत्र से आपको पता है, लेकिन समाकलन का अनुप्रयोग करके किस प्रकार हम वृत्त के द्वारा घिरा हुआ क्षेत्रफल निकालेंगे इसे भी हम देखेंगे। इसी प्रकार यदि कोई ज्योमेट्री x अक्ष या y अक्ष के परितः सममित है तो सममिति का उपयोग करते हुए हम किसी एक क्षेत्रफल या एक भाग का क्षेत्रफल निकाल करके उसका दुगुना या प्रश्नानुसार चार गुना इस प्रकार की प्रक्रिया या संक्रिया करके भी हम दो वक्रों के बीच का क्षेत्रफल निकालेंगे। तो आइए शुरू करते हैं यह अध्याय।
साधारण वक्रों के अंतर्गत क्षेत्रफल, एरिया अंडर सिंपल कर्व्स।
तो पिछले अध्याय में हमने यह देखा है कि योगफल की सीमा के रूप में निश्चित समाकलन एवं कलन की आधारभूत प्रमेय का उपयोग करते हुए निश्चित समाकलन का परिकलन कैसे किया जाता है। अब हम वक्र y equal to f of x, x अक्ष एवं कोटियों x equal to a तथा x equal to b से घिरे क्षेत्रफल को ज्ञात करेंगे। हम वक्र के अंतर्गत क्षेत्रफल को बहुत सी पतली एवं ऊर्ध्वाधर बहुत सी पट्टियों से निर्मित मान सकते हैं। Y ऊंचाई एवं dx चौड़ाई वाली एक स्वेच्छ पट्टी पर विचार कीजिए। इसमें dA जो कि प्रारंभिक पट्टी का क्षेत्रफल है, यह बराबर होगा y dx के, जहां y equal to f of x है। यह क्षेत्रफल प्रारंभिक क्षेत्रफल कहलाता है, जो कि क्षेत्र के भीतर किसी स्वेच्छ स्थिति पर स्थापित है एवं a तथा b के मध्य x के किसी मान से विनिर्दिष्ट है। वक्र y equal to f of x कोटियों x equal to a, x equal to b एवं x अक्ष से घिरे क्षेत्र के कुल क्षेत्रफल कैपिटल A को क्षेत्र P Q R S P में सभी पतली पट्टियों के क्षेत्रफल के योग के परिणाम के रूप में देख सकते हैं। सांकेतिक भाषा में हम इसे कुछ इस प्रकार अभिव्यक्त करते हैं। Capital A equal to integration from A to B d capital A equal to integration from A to B y d x that will be equal to integration from A to B f of x d x. वक्र x equal to g y, y अक्ष एवं रेखाओं y equal to c, y equal to d से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल इस सूत्र द्वारा प्राप्त किया जाता है। Capital A equal to integration from c to d x d y equal to integration from c to d g of y d y. तो जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, हम क्षैतिज पट्टियों पर कुछ विचार करते हैं। यदि चर्चित वक्र की स्थिति x अक्ष के नीचे है, तो जिस प्रकार आप चित्र में देख रहे हैं कि जहां x equal to ए से x equal to be तक f of x is less than zero है, इसलिए दिए हुए वक्र x अक्ष एवं कोटियों x equal to a, x equal to b से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ऋणात्मक हो जाता है। परंतु हम क्षेत्रफल के केवल संख्यात्मक मान की ही चर्चा करते हैं, इसलिए यदि क्षेत्रफल ऋणात्मक है तो हम इसके निरपेक्ष मान अर्थात mod of integration from a to b f of x d x को लेते हैं। सामान्यतः ऐसा हो सकता है कि वक्र का कुछ भाग x अक्ष के ऊपर तथा कुछ भाग x अक्ष के नीचे है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। यहाँ a one is less than zero तथा a two is greater than zero है, इसलिए वक्र y equal to f of x, x अक्ष एवं कोटियों x equal to ए तथा x equal to be से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल a सूत्र a बराबर mod of a one plus a two द्वारा प्राप्त किया जाता है।
प्रश्न दिया गया है कि दीर्घवृत्त x square upon four plus y square upon nine equal to one से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए।
सो, पहला ये कि जो समीकरण दिया गया है ये है x square upon four plus y square upon nine equal to one. तो ये एक ऐसे दीर्घवृत्त का समीकरण है जो कि x अक्ष पर दो इकाई का अंतःखंड और y अक्ष पर तीन इकाई का अंतःखंड काटता है। तो जिस तरीके से आप राइट साइड पर चित्र पे देख सकते हैं कि ये एक सिमेट्रिक ज्योमेट्री है जो कि x और y दोनों अक्ष के परितः सममित है। तो यदि हम वक्र और दोनों अक्षों के बीच अर्थात प्रथम चतुर्थांश में जो क्षेत्रफल बन रहा है वह ज्ञात करके उस क्षेत्रफल का हम चार गुना कर देंगे तो पूरा क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर जो समीकरण दिया गया है इसको या तो हम x के लिए सॉल्व कर सकते हैं या तो y के लिए सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए चार और नौ का अगर हम लघुत्तम समापवर्त्य निकालेंगे तो आएगा छत्तीस और इसे हम लिख सकते हैं nine x square plus four y square upon thirty six equal to one. तिर्यक गुणा करेंगे तो मिल जाएगा nine x square plus four y square equal to thirty six. अब यदि इसे हम y के लिए सॉल्व करें सो मिल जाएगा y square equal to thirty six minus nine x square upon four. और यदि इस यहाँ से हमें y का मान निकालना हो तो राइट साइड में वर्गमूल लग जाएगा। चार एक बटे चार है, इसका वर्गमूल एक बटे दो आएगा और फिर वर्गमूल के अंदर जो राशि होगी ये होगी छत्तीस और ऋण नौ एक्स का वर्ग। अब इस पद से और इस पद से दोनों से हम नौ को उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं और नौ का वर्गमूल होगा तीन, तो तीन पूरा यहाँ से बाहर आ जाएगा। तो इस प्रकार आपको मिलेगा y बराबर तीन बटे दो वर्गमूल चार ऋण x का वर्ग, ये हमें y इक्वल टू मिला है। तो अब यदि हमें अभिष्ट क्षेत्रफल निकालना है, अभिष्ट क्षेत्रफल, तो हम क्या करेंगे, चार गुणा कर देंगे जो क्षेत्रफल हमें ओ ए बी का मिल रहा है, अर्थात प्रथम चतुर्थांश में जो क्षेत्रफल है उसका हम चार गुणा कर देंगे। तो इस तरीके से आगे हमें मिल जाएगा four into integration sign zero to two y d x. Y का समाकलन हम x के सापेक्ष कर रहे हैं और प्रथम चतुर्थांश में देखिए x का जो मान है यह शून्य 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 से दो इस प्रकार यह वेरी कर रहा है, तो इस प्रकार हमें यह मिल जाएगा। अब y का जो मान है, या मान के चलते हैं कि समीकरण दो है, तो समीकरण दो में जो y का मान है उसे यहाँ पर रख देंगे। ये चार और तीन बटे दो ये अचर राशि है तो वर्गमूल चिन्ह के बाहर आ जाएगा। ये zero to two then square root over four minus x square then d x.
इसको सॉल्व करेंगे तो अल्टीमेटली मिल जाएगा दो दूनी चार और तीन दूनी छः, तो छः इसके बाद में है समाकलन का चिन्ह शून्य से दो वर्गमूल चार ऋण एक्स का वर्ग dx। इसे सरल करने के लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर यदि हम प्रतिस्थापन उपयोग करें कि माना, इसके लिए हम प्रतिस्थापन का उपयोग कर रहे हैं और हम यह मान करके चलेंगे कि माना x equal to two sine theta, दोनों पक्षों का अवकलन करेंगे, ये मिल जाएगा dx equal to two sine theta का कॉस थीटा और फिर थीटा का डी थीटा। अब यहाँ पर जो लिमिट है ये x के लिए है शून्य से दो, तो हम यहाँ पर थीटा के लिए उस मान को निकालेंगे। तो जब x equal to शून्य है, यहाँ पर शून्य रख दीजिए, तो थीटा इक्वल टू भी जीरो डिग्री मिलेगा। और जब x equal to to है तो यहाँ पर आप टू रखिए, टू और two cancel, sine theta equal to one, तो theta equal to pi by two radian. तो अब जो लिमिट हमें मिल रही है ये zero to pi by two radian, इसमें यह मिल रहा है। तो अभिष्ट क्षेत्रफल, अभिष्ट क्षेत्रफल यहाँ पर जो हमें मान दिया गया है जीरो टू टू था, तो अब ये zero to pi by two हो जाएगा, फिर square root over four minus x square, तो ये फोर साइन स्क्वायर थीटा और dx के स्थान पर हमें लिखना है two cos theta d theta. दोनों से हम चार वर्गमूल चार को भैंस निकालेंगे, वर्गमूल चार से आपको मिल जाएगा दो, दो दूनी चार और चार छक्के चौबीस, तो ये मिल जाएगा चौबीस और वर्गमूल integration sign zero to pi by two और फिर वर्गमूल के अंदर है one minus sine square theta, तो यहाँ से मिल जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और स्क्वायर रूट है तो अल्टीमेटली मिल जाएगा कॉस थीटा, कॉस थीटा और कॉस थीटा मल्टीप्लाई होकर के मिल जाएगा cos square theta d theta. तो यहाँ पर इसे सरल करने के लिए हम त्रिकोणमिति के सूत्र का उपयोग करेंगे कि cos square theta equal to one plus cos two theta upon two, zero to pi by two one plus cos two theta upon two then d theta, तो ये हो जाएगा। तो फिर देखिए ये चौबीस है और ये है दो बारह चौबीस, तो मिल जाएगा बारह और फिर एक इसका हम समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा थीटा, कॉस थीटा का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine two theta upon two और फिर लिमिट है zero to pi by two. इसे सरल करते हैं तो पहली बार अपर लिमिट हम रखेंगे तो ये मिल जाएगा twelve into theta that is pi by two plus, यहाँ पर थीटा के स्थान पर पाई बाई टू रखेंगे तो टू और टू कैंसिल हो जाएगा और थीटा इक्वल टू पाई मिल जाएगा।
और ये वन बाई टू तो ये one by two sine pi और फिर माइनस ज़ीरो ज़ीरो रखेंगे तो अल्टीमेटली पूरा पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा। तो ये अल्टीमेटली हमने इसको ज़ीरो लिख दिया। साइन पाई ये भी ज़ीरो होता है तो वन बाई टू को मल्टीप्लाई करेंगे अल्टीमेटली ज़ीरो मिल जाएगा। और ये twelve into pi by two solve करेंगे तो मिल जाएगा सिक्स पाई। और इसकी इकाई यदि लिखा जाए तो हम लिखेंगे वर्ग इकाई। तो ये दिए गए प्रश्न का उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करना था। अर्थात दीर्घवृत्त x square upon four plus y square by nine equal to one से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है सिक्स पाई वर्ग इकाई या स्क्वायर यूनिट। इसमें अगला प्रश्न दिया गया है कि वक्र y equal to four x into x minus one into x minus two का x अक्ष से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो पहली बात यह कि ये जो वक्र है यह x अक्ष को किन किन बिंदुओं पर काटता है, यह हमें ज्ञात होना चाहिए और इसका वक्र कुछ इस तरीके से बनेगा। अगर आप चित्र में देख पा रहे हैं तो ये ओ ए बी सी डी इस तरीके से इस वक्र के द्वारा इसे दर्शाया गया है। तो जो वक्र का समीकरण है ये हमें दिया गया है y equal to four x into x minus one into x minus two. यदि आप y equal to zero रख देंगे, y equal to zero x अक्ष पर y निर्देशांक शून्य होता है, तो रखने पर हमें x के तीन मान प्राप्त होते हैं। X के तीन मान x equal to zero, x equal to one तथा x equal to to प्राप्त होता है। तो ये जो तीन बिंदु है, एक बिंदु है ज़ीरो ज़ीरो, दूसरा बिंदु है एक शून्य और तीसरा बिंदु है दो शून्य। तो हम लिखेंगे कि x अक्ष को वक्र तीन बिंदुओं शून्य शून्य, एक शून्य तथा दो शून्य पर काटता है। अतः अभीष्ट क्षेत्रफल बराबर ओ ए बी का क्षेत्रफल और बी सी डी का क्षेत्रफल।
तो पहला इंटीग्रेशन आएगा zero to one y d x. X के सापेक्ष कर रहे हैं तो ओ ए बी में x का मान शून्य से एक इस प्रकार वेरी कर रहा है, और इसी प्रकार बी सी डी में x का मान एक से दो इस प्रकार परिवर्तित हो रहा है, और ये minus y d x. Minus y यह दर्शा रहा है कि जो क्षेत्रफल बन रहा है या एक्स अक्ष के नीचे की ओर बन रहा है। तो यहाँ पर हम ये मान रख देते हैं zero to one y that is four x into x minus one into x minus two d x plus one to two. एक काम करते हैं, ये जो माइनस साइन उसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं और ये प्लस साइन को माइनस बना देते हैं, और फिर again four x into x minus one into x minus two d x. इस पूरे टर्म को मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमें एक पॉलिनोमियल या बहुपद मिल जाएगा। ये मिलेगा four x cube minus twelve x square plus eight x then d x. Again one to two four x cube minus twelve x square plus eight x d x. अब इसका समाकलन करते हैं और फिर जो इसमें सीमा दी गई है वो अप्लाई कर देंगे। तो four x cube, x cube का समाकलन करेंगे तो एक्स का घात चार बटे चार, ऋण बारह एक्स का घात दो का समाकलन करेंगे तो एक्स का घात बटे तीन, और ये एक्स का समाकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर बटे दो, और यहाँ पर लिमिट है जीरो टू वन। फिर माइनस साइन एक्स का पावर थ्री अगेन एक्स का पावर फोर अपॉन फोर और माइनस ट्वेल्व एक्स का power three upon three plus eight x square upon two, ये है वन टू टू। देखिए ये है x का power four minus four x cube plus four x square. इसके बाद में सिमिलरली यहाँ पर भी टर्म कुछ इसी प्रकार मिलेंगे, x का power four minus four x cube plus four x square और ये वन टू टू। x के स्थान पर आप वन पुट करेंगे, मतलब अपर वैल्यू पुट करेंगे, सॉरी, तो यहाँ पर x के जो अपर लिमिट है ये वन पुट करेंगे तो मिल जाएगा वन का power four that is one minus again four और ये फोर। जब जीरो पुट करेंगे तो ये पूरा का पूरा टर्म आपको जीरो दे देगा, तो अब सिंपली हम इसको माइनस जीरो लिख देते हैं। अब यहाँ पर जब आप अपर लिमिट रखेंगे तो दो का घात चार, ये मिल जाएगा सोलह ऋण चार एक्स घात तीन, दो का घात तीन मिल जाएगा आठ, आठ चौक बत्तीस, धन दो दूनी चार, चार चौक सोलह ऋण। अब लोअर लिमिट रखेंगे, एक रखेंगे तो आपको अल्टीमेटली यही मान मिलने वाला है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो वन मिल जाएगा, तो हमने इसको वन पुट कर दिया है। यहाँ से आपको मिल जाएगा वन, ये सोलह और सोलह जोड़ के बत्तीस और ऋण बत्तीस, ये टोटल टर्म कैंसिल हो गया। यहाँ पर माइनस वन, माइनस और माइनस प्लस वन, तो यहाँ पर जो मिल रहा है यह दो वर्ग इकाई ऐसा क्षेत्रफल हमें मिल रहा है। तो ये जो वक्र है y equal to four x, four x into x minus one into x minus two का x अक्ष से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है टू स्क्वायर यूनिट। अगला प्रश्न है कि वृत्त x square plus y square equal to twenty five का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो ये एक ऐसे वृत्त का क्षेत्रफल है जिसका केंद्र मूल बिंदु शून्य शून्य है और इसकी त्रिज्या पांच इकाई है। तो यदि इसे आप चित्र में देखना चाहें तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। प्रथम चतुर्थांश में जो क्षेत्रफल बन रहा है ओ ए बी, जिसको हमने छायांकित भाग से दर्शाया हुआ है, यदि हम यह एक चतुर्थांश पर घिरा क्षेत्रफल निकाल लें और उसका गुणा चार से कर दें तो हमें वृत्त के द्वारा घिरा क्षेत्रफल मिल जाएगा। यहाँ पर हमें समाकलन का उपयोग करके क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो वृत्त का समीकरण है x square plus y square equal to twenty five. अब इसे या तो हम y के लिए सॉल्व कर लेते हैं या तो हम x के लिए सॉल्व कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर इसे y के लिए सॉल्व कर रहा हूँ। y स्क्वायर इक्वल टू मिल जाएगा twenty five minus x square और इसे y इक्वल टू सॉल्व करेंगे तो ये मिल जाएगा twenty five minus x square. अब यदि हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है जो कि पूछा गया है तो इसे हम लिख सकते हैं चार गुणित चतुर्थांश ओ ए बी का क्षेत्रफल।
तो इसे लिखा जा सकता है four into integration sine y d x और x का मान x x का मान प्रथम चतुर्थांश में शून्य से पाँच तक बढ़ रहा है। अब y का जो मान है यहाँ से हम पुट कर देते हैं तो मिल जाएगा चार, then integration sine zero to five square root over twenty five minus x square d x. यहाँ पर पुनः प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे इसे सरल करने के लिए। माना कि x इक्वल टू है फाइव साइन थीटा, दोनों पक्षों का अवकलन करते हैं तो मिल जाएगा d x equal to five cos theta d theta. जो लिमिट है ये x के लिए है, हमें लिमिट ज्ञात करनी है थीटा के लिए। तो जब x इक्वल टू शून्य है, यहाँ पर आप शून्य रख दीजिए तो sine theta equal to zero मिल जाएगा, तो थीटा इक्वल टू यहाँ पर जीरो रेडियन मिल रहा है। इसी प्रकार जब x इक्वल टू फाइव है, यहाँ पर फाइव पुट करेंगे तो फाइव और फाइव कैंसिल हो जाएगा, मिल जाएगा one. Sine theta equal to one तो theta equal to pi by two. तो जो लिमिट है हमारी जीरो टू फाइव ये चेंज हो चुका है zero to pi by two radian में। अब इन मानों को हम अभिष्ट क्षेत्रफल में रख देते हैं। तो अभिष्ट क्षेत्रफल हमें मिल रहा है चार गुना इंटीग्रेशन जो था ये जीरो टू फाइव था, अब ये zero to pi by two में चेंज हो जाएगा। और फिर स्क्वायर रूट के अंदर है twenty five minus x square, x का स्क्वायर करेंगे अर्थात five square sine square theta. अब देखिए डी एक्स के स्थान पर हमको लिखना है five cos theta d theta. अब दोनों पदों पर 25 है, 25 का 25 को उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं और 25 का वर्गमूल होता है 5, तो यहाँ वर्ग वर्गमूल के अंदर की राशि 5 और ये 5, 5 पंचे 25, 25 चौक 100, तो ये 100 यहाँ से बाहर आ जाएगा। Zero to pi by two, देखिए one minus sine square theta आपको मिल जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा और वर्गमूल के अंदर कॉस स्क्वायर थीटा है तो सॉल्व करने पर मिल जाएगा कॉस थीटा। तो यहाँ से कॉस थीटा और यहाँ से कॉस थीटा दोनों मिला करके दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा, मिल जाएगा cos square theta d theta. अब इसको सरल करने के लिए हम त्रिकोणमिति के प्रतिस्थापन का उपयोग करेंगे या त्रिकोणमिति सूत्र का उपयोग करेंगे। कॉस स्क्वायर थीटा को हम लिख सकते हैं one plus cos two theta upon two, तो यह हमें मिल जाएगा hundred into zero to pi by two one plus cos two theta by two d theta. ये टू को हम बाहर ले लेते हैं समाकलन चिन्ह के बाहर, क्योंकि ये तो अचर राशि है, तो सौ बटे दो हमको मिल जाएगा पचास। और फिर एक का समाकलन करेंगे थीटा के सापेक्ष तो मिल जाएगा थीटा, कॉस टू थीटा का समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा sine two theta upon two, और ये जो लिमिट है ये zero to pi by two.
तो ये हो गया पचास। अब इसमें आप अपर लिमिट पुट कर दीजिए, theta equal to pi by two, और जब यहाँ पर आप थीटा रखेंगे, देखिए theta equal to pi by two रखेंगे तो ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा और अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा साइन पाई, और sine pi by sine pi की वैल्यू मिलती है ज़ीरो, तो ये पूरा का पूरा टर्म आपको मिल जाएगा ज़ीरो। इसी तरीके से माइनस साइन के साथ ये जब theta equal to zero put करोगे तो ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो, तो अल्टीमेटली आपको ज़ीरो मिल जाएगा। तो पचास बटे दो करेंगे तो मिल जाएगा पच्चीस। तो इस तरीके से जो क्षेत्रफल मिल रहा है ये पच्चीस पाई वर्ग इकाई, यह क्षेत्रफल हमें मिल रहा है। तो देखिए कि ये जो वृत्त है x square plus y square equal to twenty five, इसका क्षेत्रफल हमें मिल रहा है पच्चीस पाई वर्ग इकाई। वृत्त है जिसका त्रिज्या पाँच इकाई है, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, तो पाँच का वर्ग पच्चीस और पाई। तो इस तरीके से भी अगर आप एनालिटिकली फार्मूले का उपयोग करते हैं तो आपको मिल रहा है ट्वेंटी फाइव पाई वर्ग इकाई, और समाकलन के सूत्र का भी उपयोग करके हम जब इसे सरल कर रहे हैं तो हमें यही मिल रहा है। तो इस प्रकार एक क्रॉस टैली हो रहा है कि हमने जो उत्तर निकाला है यह सही है। प्रश्न दिया गया है कि परवलय x square equal to four a y, y अक्ष एवं रेखाओं y इक्वल टू वन और y इक्वल टू टू से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो पहले हम परवलय का समीकरण लिखते हैं, x square equal to four a y. जब कोई समीकरण x में वर्ग समीकरण हो तो यह y अक्ष के परितः सम्मित होता है। जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि x square equal to four a y कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर दो रेखाओं की बात की गई है, y इक्वल टू वन और y इक्वल टू टू। तो y equal to one x अक्ष के x अक्ष के समांतर रेखा का समीकरण है y इक्वल टू वन और y इक्वल टू टू। तो चित्र में आप देखना चाहें तो ये y इक्वल टू वन और y इक्वल टू टू कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो ये इन दोनों के बीच में जो वक्र के साथ बना हुआ क्षेत्रफल है यह हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया है। तो इस प्रकार हम यहाँ पर लिखेंगे कि अभिष्ट क्षेत्रफल equal to x d y, x d y और y का जो मान है यह एक से दो के बीच में परिवर्तित हो रहा है, तो ये एक से दो एक्स डी वाई। तो इस प्रकार हमें अभिष्ट क्षेत्रफल जो है ये इंटीग्रेशन के फॉर्म में मिल रहा है, limit from one to two x d y, और x का मान हम समीकरण एक से ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ से ये लिखना चाहें तो x इक्वल टू इस टर्म का स्क्वायर रूट हो जाएगा, तो फोर चार का वर्गमूल दो और ये वर्गमूल के अंदर ए वाई, इस प्रकार हमें पद मिलेंगे।
तो ये मान हम यहाँ पर रख देते हैं, समाकलन का चिन्ह है, सीमा एक से दो है और ये दो वर्गमूल ए वाई डी वाई। देखिए दो और वर्गमूल ए, ये दोनों के दोनों अचर राशि है जो कि फ्री फ्रॉम वाई है, तो इसे हम बाहर ले लेंगे। Two into root a integration sign one to two, ये y का पावर वन बाई टू लिख सकते हैं स्क्वायर रूट y को, और ये d y. So two square root a और y का पावर वन बाई टू, इसका समाकलन करेंगे तो y का power one by two plus one that is three by two upon three by two और लिमिट वन टू टू, तो ये मिल जाएगा टू स्क्वायर रूट ए और ये तीन बटे दो है, ये गुणा करके हम दो बटे तीन इस तरीके से लिख सकते हैं। और फिर y का मान और फिर y की लिमिट जो है, y का घात तीन बटे दो इसकी लिमिट है वन टू टू, और ये टू और टू का मल्टीप्लाई हो, हो जाएगा four by three square root a. अब यहाँ पर हम y के स्थान पर एक बार दो रखेंगे और एक बार एक रखेंगे, तो मिल जाएगा दो का घात तीन बटे दो ऋण एक का घात तीन बटे दो। दो का घात तीन करेंगे तो मिल जाएगा आठ, और आठ का वर्गमूल करेंगे तो दो वर्गमूल दो हमें मिल जाएगा। तो ये है चार बटे तीन वर्गमूल ए और ये दो वर्गमूल दो ऋण एक। तो ये जो हमें क्षेत्रफल मिल रहा है, मान करके चलते हैं कि ये क्षेत्रफल ए है, तो चार बटे तीन वर्गमूल ए गुणा दो वर्गमूल दो ऋण एक वर्ग इकाई, यह अभिष्ट क्षेत्रफल है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है, वक्र y equal to two cos x, x अक्ष तथा x इक्वल टू जीरो और x equal to two pi से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर टू कॉस एक्स की बात की जा रही है, तो पहली बात यह कि कॉस एक्स का ग्राफ आपको पता है किस प्रकार बनता है, और यहाँ पर x का मान जीरो टू टू पाई है। तो टू कॉस एक्स का मान कौन कौन से चतुर्थांश पर धनात्मक होता है, कौन से चतुर्थांश पर ऋणात्मक होता है, यह हमें ज्ञात होना चाहिए। फिर उसके बेसिस पर हमें हम इसे इंटीग्रेट करके वह क्षेत्रफल ज्ञात कर पाएंगे जो हमें ज्ञात करना है। तो देखिए ये जीरो डिग्री की लाइन है, ये पाई बाई टू डिग्री की लाइन है, ये पाई बाई टू रेडियन की लाइन है, ये पाई रेडियन और ये three pi by two radian और अगेन ये जी थ्री सिक्सटी या टू पाई रेडियन। प्रथम चतुर्थांश पर सभी त्रिकोणमितीय फलन धनात्मक होते हैं। दूसरे चतुर्थांश पर साइन और कोसेक ये धनात्मक होते हैं। तीसरे चतुर्थांश पर कॉस, कॉट और टेन और चौथे चतुर्थांश पर कॉस और सेक ये धनात्मक होते हैं। तो इसका मतलब ये कि प्रथम चतुर्थांश पर हमें कॉस जो है यह धनात्मक मान मिलेगा, दूसरे चतुर्थांश पर जो कॉस है यह ऋणात्मक मिलेगा, तीसरे चतुर्थांश पर कॉस ऋणात्मक मिलेगा और चौथे चतुर्थांश पर कॉस का मान हमें धनात्मक प्राप्त होगा। तो यहाँ पर दोनों चतुर्थांशों पर, पहले और चतुर्थ चतुर्थांश पर जो मान मिलेगा हम उसे प्लस साइन के साथ लिखेंगे और दूसरे और तीसरे चतुर्थांश पर जो फंक्शनल वैल्यू आएगी उसे हम निगेटिव साइन के साथ लिखेंगे। तो फ़ंक्शन दिया गया है y equal to two cos x. तो जब x जो है यह close interval zero to pi by two अर्थात प्रथम चतुर्थांश में लाई करता है, तब cos x is greater than or equal to zero. तो इसका मतलब ये कि two cos x is greater than or equal to zero मिलेगा। जब x जो है यह पाई बाई टू से लेकर के थ्री पाई बाई टू, अर्थात ये है आपका पाई बाई टू, ये पाई और ये थ्री पाई बाई टू, तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक इस तरीके से दूसरे और तीसरे चतुर्थांश पर जो cos x का मान है या टू cos x का मान है ये less than or equal to हमें ज़ीरो मिल जाएगा। और चतुर्थ चतुर्थांश की बात की जाए कि जब x जो है यह थ्री पाई बाई टू से लेकर के टू पाई तक होगा, तब हमें टू cos x की value greater than or equal to zero मिलेगा। तो इस प्रकार हमें यदि अभीष्ट क्षेत्रफल पूछा जाए तो हम इसे लिखेंगे zero to pi by two y d x, फिर plus sign pi by two to three pi by two minus y d x, यहाँ पर चूंकि निगेटिव है, और फिर plus three pi by two to two pi y d x. अब इन फलनों पर y का मान हम रख देते हैं टू cos x और फिर आगे इसको इंटीग्रेट करके सॉल्व करते हैं। तो ये है टू कॉस एक्स, तो टू फ़ंक्शन के बाहर हम लिखेंगे zero to pi by two और ये है cos x d x. Minus sign बाहर ले लेते हैं और ये है आपका pi by two to three pi by two cos x d x और फिर प्लस अगेन यहाँ पर ये टू बाहर आ जाएगा और यहाँ पर भी टू हम बाहर लिखेंगे three pi by two to two pi cos x d x. Cos x का समाकलन मिल जाएगा साइन एक्स, तो हम लिखेंगे two into sine x zero to pi by two minus two sine x pi by two to three pi by two और plus two sine x three pi by two to two pi. Two sine pi by two minus sine zero minus two sine three pi by two minus sine pi by two plus two sine two pi minus sine three pi by two. Sine ninety आपको मिल जाएगा वन, साइन ज़ीरो आपको मिल जाएगा zero, again sine three pi by two ये आपको मिल जाएगा minus one, sine pi by two मिल जाएगा वन, फिर टू साइन टू पाई यह मिल जाएगा आपको zero, sine three pi by two minus one, तो माइनस और माइनस प्लस वन। तो इसे सॉल्व करते हैं तो टू इंटू टू टू और ये माइनस टू माइनस माइनस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा प्लस फोर और two into one that is two, तो ये आपको मिल रहा है एट यूनिट या एट स्क्वायर यूनिट। तो ये वह अभिष्ट क्षेत्रफल है जो कि cos y equal to two cos x, x अक्ष तथा x equal to zero और x equal to two pi से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है। प्रश्न दिया गया है कि वक्र y square equal to four x और x square equal to four y के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर दो अलग अलग वक्र दिखाई दिए रहे हैं हमें, y y square equal to four x.
Y square equal to four x समीकरण एक और समीकरण दो x square equal to four y समीकरण दो। देखिए y square equal to four x है तो यह x अक्ष के परितः सममित है, अर्थात ये राइट हैंडेड में जो आपको पहला ग्राफ दिखाई दे रहा है ये y square equal to four x है और अब जो दूसरा ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है x square equal to four y, ये उसका ग्राफ है। तो अल्टीमेटली इन दोनों वक्रों का इंटरसेक्शन पॉइंट जो है या दोनों वक्रों का उभयनिष्ठ बिंदु हमें पहले ज्ञात करना है और उसके बाद हम इसमें लिमिट अप्लाई करके इसे सॉल्व कर लेंगे। तो समीकरण दो से यदि हम y का मान ज्ञात करें तो यहाँ से हमें मिल जाएगा y equal to x square upon four. इस मान को हम समीकरण एक में रख देते हैं। समीकरण एक में y equal to x square upon four रखने पर तो मिल जाएगा x का power four upon sixteen equal to four x, और जब इसे तिर्यक गुणा करके सरल करेंगे तो सोलह चौक चौसठ, x का घात चार ऋण चौसठ एक्स बराबर शून्य। इन दोनों पदों से यदि हम x को उभयनिष्ठ निकाल लें तो x का घात तीन ऋण चौसठ इक्वल टू शून्य मिल जाएगा। अब इसे देखा जाए तो चार का घात तीन है मूल रूप से, या फिर इसे सरल करने पर आपको मिल जाएगा x इक्वल टू ज़ीरो और x इक्वल टू फोर। यहाँ पर तीन रिपीटेड रूट मिलेंगे, चार चार चार, तो उसे लिखने की आवश्यकता नहीं है, x बराबर चार हमने यहाँ पर लिख लिया है। तो अब यदि आप चित्र में देखें तो बिंदु O पर x बराबर शून्य है तथा बिंदु M पर x बराबर चार है। बिंदु O पर x बराबर शून्य तथा बिंदु M पर x बराबर चार। तो यदि हमें अभीष्ट क्षेत्रफल पूछा जाए तो हम लिखेंगे कि क्षेत्रफल O A P B O, चित्र में देखिए O A P B O, और यह क्षेत्रफल हम कैसे निकालेंगे?
यदि हम ओ ए पी एम ओ इस क्षेत्रफल में जो क्षेत्रफल है ओ बी पी एम ओ इसको घटा दें तो वह क्षेत्रफल हमें मिल जाएगा जो कि हमें चाहिए है। चित्र से आप समझ सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम सॉल्व करने वाले हैं y equal to one d x और y two d x. Y one का जो मान है, y one जो है ये पहले समीकरण से आएगा, y to जो है ये दूसरे समीकरण से आएगा। तो यहाँ से यदि आप y one calculate करना चाहें तो y इक्वल टू आपको मिल जाएगा रूट टू एक्स और यहाँ से y to मिल जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन फोर। तो पहले समीकरण के लिए जो x का मान है ये x equal to zero to four ये वेरी कर रहा है। सिमिलरली इसके लिए भी x equal to zero to four ये वेरी कर रहा है। So x equal to zero to four y one, y one that is root two x d x minus x equal to zero to four y two that is x square by four d x. पहले समीकरण को यदि हम सॉल्व करके y का मान निकालेंगे तो y, y equal to यहाँ पर मिल जाएगा वर्गमूल चार एक्स और, और चार का वर्गमूल दो और यहाँ पर ये वर्गमूल x। तो ये जो y one मिलने वाला है वो वहां से मिलेगा, तो इसे हम लिखेंगे टू रूट एक्स और y to जो है ये समीकरण दो से मिलने वाला है, ये है x का वर्ग बटे चार। अब ये दो है, x का घात एक बटे दो, इसका समाकलन करेंगे तो x का घात तीन बटे दो बटे तीन बटे दो और यहाँ पर जो लिमिट है ये जीरो टू फोर है। फिर माइनस वन बाई फोर को हम बाहर ले लेते हैं, x का पावर टू है, इसका समाकलन x का पावर थ्री अपॉन थ्री, ये अगेन ये जीरो टू फोर। अब जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये टू बाई थ्री से मल्टीप्लाई हो जाएगा इस तरीके से, और फिर x का पावर थ्री बाई टू, तो x का पावर थ्री बाई टू में x के स्थान पर अब चार रखेंगे तो चार का घात तीन बटे दो ऋण, जब शून्य रखेंगे तो ये पद शून्य मिल जाएगा। फिर उसी तरीके से ऋण एक बटे चार है और चार का घात तीन बटे चार का घात तीन बटे तीन, और जब शून्य रखेंगे तो अल्टीमेटली यहाँ पर शून्य मिल जाएगा। तो देखिए दो दूनी चार बटे तीन, चार बटे तीन और फिर चार का घात तीन बटे दो, ये चार यहाँ पर है हर में और यहाँ पर चार का घात तीन है, घट जाएगा चार का घात दो मिल जाएगा, चार चौक सोलह, तो ये मिल जाएगा आपको सोलह बटे तीन। इसी तरीके से आधार समान है, गुणा करने पर घात जुड़ जाएगा, तो तीन बटे दो धन एक तो मिल जाएगा पाँच बटे दो। चार का घात तीन बटे दो है, अर्थात चार का घात तीन करेंगे, चार चौक सोलह और फिर चार, और चार का वर्गमूल दो, ये है आपको मिल जाएगा चार बटे तीन। चार का घात तीन बटे दो से आपको मिल जाएगा चार गुना दो आठ और ऋण सोलह बटे तीन, आठ चौक बत्तीस, बत्तीस बटे तीन ऋण सोलह बटे तीन, तो आपको मिल जाएगा सोलह बटे तीन। तो ये जो सोलह बटे तीन वर्ग इकाई है, यही दोनों वक्रों के बीच का अभिष्ट क्षेत्रफल है जो हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि परवलय y equal to x square upon two plus one तथा सरल रेखा y equal to x plus one द्वारा घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो दिए हुए वक्र का समीकरण है y equal to x square upon two plus one. मान करके चलते हैं कि समीकरण एक है। यदि दोनों का लघुत्तम समापवर्तन निकालेंगे तो मिल जाएगा दो, ये मिल जाएगा दो वाई बराबर एक्स का वर्ग धन दो। अब दो को इधर पक्षांतर कर देंगे तो मिल जाएगा दो गुणा वाई ऋण एक बराबर एक्स का वर्ग, या फिर आप इसे लिख सकते हैं एक्स का वर्ग बराबर दो गुना वाई ऋण एक। तो यह एक परवलय का समीकरण है, एक परवलय का समीकरण है जिसका शीर्ष शून्य एक है। देखिए x के स्थान पर x माइनस ज़ीरो ऐसा लिख सकते हैं, तो यहाँ पर से आपको ज़ीरो मिल जाएगा x coordinate, और यहाँ पर तो y माइनस वन डायरेक्टली दिखा हुआ है, तो यहाँ पर y जो है वो एक पर शिफ्ट हो चुका है। तो इस प्रकार जो परवलय का जो शीर्ष है ये शून्य एक बिंदु का निर्देशांक हमें मिल रहा है। और y equal to x plus one, इसे यदि सरल रेखा के रूप में खींचे, रेखा का समीकरण y equal to x plus one, मान कर चलते हैं कि समीकरण दो है।
यदि इसे आप अंतःखंड रूप में परिवर्तित करना चाहें तो भी हम परिवर्तित कर सकते हैं और और इसे डायरेक्टली हम ड्रॉ कर सकते हैं। और अगर ऐसा नहीं तो दूसरा ये कि इन दोनों का हम प्रतिच्छेद बिंदु सॉल्व करके निकाल लेते हैं। तो एक काम करते हैं कि परवलय एक तथा रेखा दो का प्रतिच्छेद बिंदु के भुज के लिए हम समीकरण एक से y का मान समीकरण दो में रख देते हैं। यहाँ से y का मान जो है समीकरण दो में रख देते हैं। तो यह मिल जाएगा x square upon two plus one equal to x plus one समीकरण एक व दो से, ऐसा हम यहाँ पर लिख देते हैं। तो यहाँ पर जब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x square plus two equal to two x plus two. Solve करते हैं x square minus two x, ये टू और टू कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा ज़ीरो। सॉल्व करेंगे, उभयनिष्ठ निकाल सकते हैं x और ये x minus two equal to zero, that implies x equal to zero और x equal to to. तो इस प्रकार जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि बिंदु A पर x equal to zero है और P पर x equal to दो है। तो यदि अब हमें क्षेत्रफल निकालने के लिए कहा जाए तो हम इसे लिखेंगे कि अभिष्ट क्षेत्रफल जो है ये zero to two y two d x minus zero to two y one d x. Y one जो है ये पहले समीकरण से प्राप्त होगा और y2 जो है ये दूसरे समीकरण से प्राप्त होगा। तो जो क्षेत्रफल है अभीष्ट क्षेत्रफल, वो हमें दो अलग-अलग क्षेत्रफल का अंतर के रूप में इस प्रकार मिल जाएगा। Y two, y two का मान यहाँ से x plus वन, तो ये zero to two x plus one इसका समाकलन, फिर zero to two y one, y one अर्थात समीकरण एक से, तो ये मिल जाएगा x square upon two plus one d x. Solve करते हैं, x का समाकलन मिल जाएगा x का घात दो बटे दो, एक, एक का समाकलन x और ये जीरो टू टू, और फिर एक्स स्क्वायर बाई टू है तो ये वन बाई टू एक्स का पावर टू, तो एक्स का power three upon three plus x, ये लिमिट जीरो टू टू। अब ये लिमिट पुट करके सॉल्व कर देते हैं, तो दो का घात दो चार, चार बटे दो मिल जाएगा दो, धन यहाँ पर रखेंगे अपर लिमिट दो माइनस लोअर लिमिट, तो ये दोनों टर्म जीरो हो जाएगा, तो इसे हम डायरेक्टली जीरो पुट कर रहे हैं। फिर माइनस दो और तीन का गुणा करेंगे तो मिल जाएगा छः, और अब यहाँ पर जब अपर लिमिट रखेंगे तो दो का घात तीन आठ, आठ बटे दो तो चार, तो चार बटे तीन और एक बार अपर लिमिट रखेंगे तो ये दो, फिर माइनस लोअर लिमिट रखेंगे तो पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा, तो इसको हम डायरेक्टली माइनस ज़ीरो लिख रहे हैं। फ़र्स्ट टर्म या फ़र्स्ट ब्रैकेट में जब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा फोर, फिर ये minus four by three minus two, four minus two two, so two minus four by three लघुत्तम समय पर आएगा तीन, और ये छः ऋण चार तो मिल जाएगा दो बटे तीन, दो बटे तीन वर्ग इकाई। यह अभिष्ट क्षेत्रफल है जो हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। तो इस प्रकार हम दो वक्रों के बीच घिरे क्षेत्रफल को ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न दिया गया है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल समाकलन की सहायता से ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष ऋण एक एक शून्य पांच और तीन दो हैं। तो हम यह मान करके चलते हैं कि पहला बिंदु ऋण एक एक है, ये ए है, दूसरा बिंदु बी ये शून्य पांच है और तीसरा बिंदु सी जो कि तीन दो है। और त्रिभुज ए बी सी में ए बी सी जो है ये त्रिभुज के शीर्ष के निर्देशांक है। जैसे कि आप चित्र में देख सकते हैं कि ये ए बी सी कुछ इस प्रकार से त्रिभुज आपको दिखाई दे रहा है। तो पहले हम ए बी का समीकरण, बी सी का समीकरण और ए सी का समीकरण ज्ञात कर लेते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि दो बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one से ये दो बिंदु से होकर जाने वाली रेखा के समीकरण का सूत्र है। यदि हम ये मान करके चलें कि ये एक्स वन वाई वन और ये बिंदु एक्स टू वाई टू है, तो इस मान को हम यहाँ पर रखते हैं तो हमें मिल जाएगा ए बी का समीकरण y minus y one, y one का मान एक equal to y two minus y one तो पांच ऋण एक बटे x two minus x one minus और minus plus and x minus x one minus और माइनस प्लस। तो सॉल्व करने पर हमें मिल जाएगा ये y minus five minus one four, ये y minus one equal to four into x plus one, ultimately y minus one equal to four x plus four, और जब इसे सॉल्व करेंगे तो four x minus y plus five equal to zero, या फिर इसे सिर्फ y के रूप में हम लिखना चाहें तो हम लिख सकते हैं y equal to four x plus five. अब बी सी का समीकरण हमें ज्ञात करना है, बी और सी का समीकरण। तो इसके लिए हम इसको x1 y1 और इसके लिए हम x2 y2 इस निर्देशांक को मान लेते हैं। So y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one.
सॉल्व करते हैं, ये y minus five equal to five, two minus five मिल जाएगा minus three, minus three by three that will be minus one और ये अल्टीमेटली माइनस एक्स। तो यहाँ से हमें y का जो मान मिल रहा है y equal to five minus x. मान करके चलते हैं कि समीकरण एक है और ये वाला समीकरण दो है। अब हमें AC का समीकरण ज्ञात करना है, तो इसके लिए हम एक काम करते हैं, इसको x2 y2 रहने देते हैं और इसको x1 y1 ऐसे कंसीडर करते हैं। तो मिल जाएगा y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one. Solve करेंगे तो मिल जाएगा y minus one equal to one upon four into x plus one. यहाँ से हम y equal to calculate कर सकते हैं, ये है x by four plus one by four plus one. इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा फाइव बाई फोर। तो इस प्रकार आपको मिल रहा है y equal to x by four plus five by four. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण तीन है। हमें ए बी बी सी और ए सी का समीकरण मिल चुका है। अब यदि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल पूछा जाए तो अतः त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो देखिए ए बी में x का मान जो है, x का जो मान है ये minus one to zero float कर रहा है, तो ये minus one to zero, y one अर्थात ये वाला मान हम लिखेंगे four x plus five d x plus B C, ये बी है और ये सी है, x का मान शून्य से लेकर के तीन तक चेंज हो रहा है, शून्य से तीन, और बी सी में y इक्वल टू मिल रहा है five minus x d x. फिर ए सी, ए सी में minus one two three, minus one two three, ये x by four plus five by four d x. तो इस प्रकार हमने ये लिमिट अप्लाई कर लिया है। अब इसको समाकलन करके हमें वह मान रखना है और फिर जो अभिष्ट उत्तर चाहिए है वो हमें मिल जाएगा। तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल चार एक्स, इसका समाकलन करेंगे तो मिल जाएगा four x square by two plus five x, four x square by two plus five x, ये है माइनस वन टू जीरो। फिर दूसरा इसका समाकलन करेंगे तो आपको मिल जाएगा five x minus x square by two और ये है जीरो टू थ्री। इसका करेंगे तो चार एक्स का घात दो एक्स का घात दो और ये चार है बटे दो और ये पाँच बटे चार एक्स लिमिट है माइनस वन टू थ्री। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two x square plus five x, again limit minus one to zero. इसको फिर आगे सॉल्व नहीं किया जा सकता तो ये five x minus x square by two zero to three और ये है x square by eight plus five x upon four minus one to three. जब x equal to zero put करेंगे तो ये टर्म ज़ीरो और ये टर्म ज़ीरो मिल जाएगा। और फिर जब माइनस वन पुट करेंगे माइनस साइन के साथ में तो टू इंटू माइनस वन का स्क्वायर मिल जाएगा two plus five into minus one आपको मिल जाएगा माइनस फाइव, फिर प्लस पाँच गुणा तीन पंद्रह ऋण तीन तीन नौ नौ बटे दो और माइनस के बाद इसमें ज़ीरो पुट करेंगे तो अल्टीमेटली पूरा टर्म ज़ीरो मिल जाएगा। फिर इसी तरीके से यहाँ पर हम तीन रखेंगे एक्स के स्थान पर तो तीन तिया नौ नौ बटे आठ ऋण पाँच तिया पंद्रह बटे चार, फिर ऋण एक्स के स्थान पर ऋण एक रखेंगे तो ये ऋण एक का वर्ग धन एक, ऋण पाँच बटे चार तो ऋण ऋण पाँच धन हो जाएगा इस तरीके से। तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा two minus five minus three minus और minus plus three plus fifteen minus nine by two. और देखिए इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है और इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो नौ ऋण एक आठ, आठ बटे आठ करेंगे तो मिल जाएगा एक, और पंद्रह बटे चार और पाँच बटे चार तो पंद्रह पाँच बीस, बीस बटे चार मिल जाएगा पाँच। तो देखिए ये है आपका पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, बीस तीन तेईस, तेईस और एक चौबीस, चौबीस ऋण नौ बटे दो। तो लघुत्तम समापवर्तन निकालेंगे तो दो मिल जाएगा, चौबीस दूनी अड़तालीस ऋण नौ, तो ये आपको मिल जाएगा finally thirty nine by two वर्ग इकाई।